वर्तमान समय में बढ़ती आबादी के कारण पानी की उपलब्धता में कमी होती जा रही है। वहीं कम होते भू जल स्तर और पानी की मांग को देखते हुए अब जल संरक्षण की दिशा में सरकारें आवश्यक कदम उठा रही हैं। वहीं स्थानीय लोग और संस्थाओं द्वारा भी इस दिशा में पहल की जा रही है। इस सिलसिले में दुर्ग जिले के पाटन विकासखंड के सेलूद गाँव में जन भागीदारी से जल संरक्षण की दिशा में सराहनीय कार्य किया जा रहा है। इसके तहत गाँव के घर घर में सोख्ता पीठ तो बनाया ही गया है, साथ ही गाँव में सामुदायिक जल संचयन प्रणाली की स्थापना भी की गई है। जल संरक्षण के लिए कदम उठाने वाले ग्रामीणों ने बताया कि संचयन की यह प्रणाली ढाई लाख लीटर पानी को जमीन में अवशोषित करने में सक्षम है। ग्रामीणों द्वारा यह प्रणाली सामाजिक संगठन संकल्प के सहयोग से स्थापित की गई है। इस प्रणाली की खास बात यह है कि परंपरागत हार्वेस्टिंग सिस्टम के मुकाबले इसकी लागत भी बहुत कम आती है और इसका मेंटेनेंस चार्ज भी लगभग शून्य है। जल संरक्षण के लिए कार्य करने वाले ग्रामीण युवाओं ने बताया कि यह प्रणाली लगभग 50 घरों से निकलने वाले पानी को अवशोषित करने में सक्षम है।
अपने तरीके से काम किया जा रहा है, लेकिन यहाँ की जो जनता है वो भी अपने पानी के प्रबंधन के लिए कुछ न कुछ नए नए तरीके से अपने घरों में सोख्ता पिट बना करके या आ, नाली में कनेक्ट करके जो पानी है उसको आ, बाहर निकालने का काम कर रहे हैं। प्रदूषण मुक्त बनाने का काम हम लोग कर रहे हैं, उसी के परिप्रेक्ष्य में काम कर रहे हैं हम लोग।
हमारे द्वारा, हमारे ग्रामीणों के द्वारा, खासकर युवाओं द्वारा बहुत ही अच्छा जल प्रबंधन और जल संरक्षण के लिए यहाँ कार्य किया जा रहा है और इनके मार्गदर्शन से घरों में भी लोग अपने सोख्ता पीठ बनाए हैं। मैं उन्हीं के मार्गदर्शन से और उनके प्रयासों से मेरे घर में दो सोख्ता पीठ बनाए हूँ, जो बहुत ही लाभकारी है। और इसका फ़ायदा जल सर जल स्तर बढ़ा हुआ है, गाँव का जल स्तर बहुत बढ़ा हुआ है और इसके लिए काफ़ी प्रयास और करने की ज़रूरत है और हम लोग प्रयास कर रहे हैं।
गाँव की सरपंच खेमिन साहू ने बताया कि ग्रामीणों की इस पहल में ग्राम पंचायत भी पूरी तरह से मदद कर रहा है। पंचायत स्तर पर भी जल के संरक्षण को लेकर तालाब और डबरी निर्माण सहित अनेक कार्य किए गए हैं।
हमन ह ऐसे कई अन्य उपाय कार्य करत हन कि गाँव के पानी गाँव में ही रहे और गाँव में तालाब निर्माण कराहन छोटे छोटे डबरी निर्माण कराहन और ग्राम पंचायत के माध्यम से हमन ह घर में जा जा के एक जानकारी दी कि हर घर में अगर हर घर में जो सोख्ता फीट बनान और सोख्ता फीट से हमन ला ही लाभ है। वो पानी के संरक्षण है पानी के लेवल है वो लेवल बढ़ी तो हमार बोरिंग हमर नल में जो हमर बोर है वो में जल के आवश्यकता बढ़ी।
सरपंच ने बताया कि जल संरक्षण के कार्यों की वजह से गाँव के गिरते जल स्तर में काफी सुधार आया है।